The master Prakash classes YouTube channel आप सभी का स्वागत करता है। आप लोग हमारे साथ उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग अर्थात यूपी ट्रिपल एस सी के तहत जो महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता का प्रैक्टिस सेट सॉल्व कर रहे हैं, उसका अगला प्रैक्टिस सेट आप लोग के लिए पुनः लेकर आए हुए हैं। तो इसमें भी हम लोग सौ प्रश्नों को कवर करेंगे और ये बाईलिंगुअल भाषाओं में देखने को मिलेगा, जिसमें हिंदी और इंग्लिश की भाषाएं हैं, बट हम लोग जो जिक्र करेंगे वो हिंदी भाषाओं का जिक्र करेंगे। ठीक, तो चलिए देखते हैं आज के पहले प्रश्न को। और पहला प्रश्न है, कुष्ठ रोग को और किस नाम से जाना जाता है? चलिए देखते हैं पहले प्रश्न में। और आप लोग कमेंट करके अपने उत्तर को कमेंट बॉक्स में लिखते रहेंगे, जिससे कि आप लोग को भी जो है प्रश्नों के उत्तर जो है याद होता चले। तो चलिए, अच्छा प्रश्न है। पहले प्रश्न में पूछा गया है कि कुष्ठ रोग को और किस नाम से जाना जाता है। तो यहाँ पे इसको जो जाना जाता है वो आपका हेंसले रोग के नाम से जाना जाता है कुष्ठ रोग को। ठीक, तो यहाँ पे सी ऑप्शन इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। और ये जो रोग होता है ये माइकोबैक्टीरियम लेप्सी नामक बैक्टीरिया से होता है, ये भी ध्यान रखिएगा। चलिए, इसका सी ऑप्शन सही हो गया है। बढ़ते हैं दूसरे प्रश्न की तरफ। दूसरा प्रश्न है, जन्म के समय मौजूद नवजात शिशु की त्वचा पर सफ़ेद चीज जैसे पदार्थ को क्या कहा जाता है? आप लोग कमेंट बॉक्स में अपने उत्तर को देख देते रहेंगे। तो यहाँ पे जो सफ़ेद पदार्थ के रूप में त्वचा पर दिखाई देता है उसको जो कहा जाता है वर्निक्स केसोसा के नाम से जाना जाता है। बी ऑप्शन इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। और बात करते हैं यहाँ पे लानुगो की, तो ये जो लानुगो के नाम से जाना जाता है ये होते हैं जो बालक के छोटे बालक जो होते हैं उनके छोटे छोटे रोएं जैसे बाल जो होते हैं उनको कहा जाता है। ठीक, ध्यान रखिएगा। तो इसका option number B right answer होगा। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है तीसरा प्रश्न, इसमें कहा गया है कि रजोनिवृत्ति के पश्चात महिलाओं में हड्डी चटकने की मुख्य वजह क्या होगी, क्या है? चलिए, ऑप्शन आपके स्क्रीन पे है। तो बात करते हैं स्त्रियों मादा स्त्रियों में जो मादा हार्मोन्स होते हैं जैसे एस्ट्रोजन तथा प्रोजेस्ट्रॉन, तो इनकी मात्रा जो है इस समय काफ़ी कम हो जाती है। कब? रजो आ, क्या कहते हैं, रजोनिवृत्त के समय। ठीक है, तो इसके समय जो है इनकी ये एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन की मात्रा जो होती है ये कम हो जाती है। और इसके साथ अस्थियों में जो है अस्थि में खनिज तत्व की भी कमी आ जाती है, जिसको अश क्या कहते हैं ऑस्टियोपोरोसिस के नाम से भी जाना जाता है। तो यहाँ पे हार्मोन असंतुल असंतुलन जो होता है ये भी कमी हो जाती है, और वहीं पे ऑस्टियोपोरोसिस के नाम से भी इसको जाना जाता है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। ए और बी दोनों इसका राइट आंसर होगा। इस कारण से हड्डियाँ जो है मुख्य वजह होती हैं चटकने का। सी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, गर्भावस्था में पॉलीहाइड्र पॉलीहाइड्रेमिनास का प्रभाव क्या है?
तो यहाँ पे पॉलीहाइड्रेमनास का जो प्रभाव है वो गर्भावस्था के समय कौन सा होता है, तो चलिए देखते हैं। तो यहाँ पे, यहाँ पे ऑप्शन गर्भनाल को आगे की ओर बढ़ाओ, ये भी सही है। अगला है माल प्रेजेंटेशन, ये भी सही है, माल प्रेजेंटेशन। अगला है प्रसव के बाद रक्तस्राव, ये सभी ऑप्शन डी इसमें राइट आंसर हो जाएगा। ठीक, डी ऑप्शन इसका सभी सही होगा। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न में कहा गया है कि गर्भावस्था के दौरान, अ, कितनी अतिरिक्त कैलोरी की आवश्यकता होती है। गर्भावस्था के समय की बात नहीं किया गया है, गर्भावस्था के दौरान पूछा गया है। तो यहाँ पे जो कैलोरी की आवश्यकता होगी वो 300 कैलोरी की आवश्यकता होगी। बी ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है वह स्थिति जिसमें मासिक चक्र की अवधि 21 दिन या इससे कम रह जाती है तो उसको क्या कहा जाता है। जब 21 दिन से होती है या उससे कम होती है मासिक चक्र की अवधि समय, तो उसको जो कहा जाता है वो कौन सा है। ऑप्शन आपके स्क्रीन पे है, ऑप्शन पढ़िए और आंसर जो है कमेंट बॉक्स में लिखते रहिए। चलिए देखते हैं। और आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन की घंटी को भी दबा लीजिए। आप लोग को जो है प्रैक्टिस सेट हमारे द्वारा उपलब्ध होता रहेगा। यहाँ से अगर आप बेल आइकन की घंटी को दबाए रहेंगे तो नोटिफिकेशन आपको समय-समय से मिलता रहेगा। तो चलिए सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए इसके लिए। तो इसका ऑप्शन छठवें का कौन सा सही होगा, तो बी सही हो जाएगा ऑप्शन। एपिने, एपिमेनोरिया जो है इस, इसको कहा जाता है। ऑप्शन नंबर इसका बी राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न का, एपिनो, ए, एपीमेनोरिया। ठीक है, तो बी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है एक नवजात शिशु में कौन से विटामिन की कमी पाई जाती है। तो नवजात शिशु में जो विटामिन की कमी होती है कौन सा होता है, विटामिन बी कॉम्प्लेक्स होता है, विटामिन के होता है, विटामिन सी होता है या फिर विटामिन ए होता है। अच्छा प्रश्न है। तो यहाँ पे जो विटामिन की कमी हो जी, होती है नवजात शिशुओं में, वो विटामिन की के की कमी होता, हो जाती है। ऑप्शन नंबर बीस इसका राइट आंसर होगा विटामिन के। अगला प्रश्न है आठवां प्रश्न, इसमें पूछा गया है कि क्या जो है कौन सा कंगारू मदर केयर के लिए सही है। चलिए ऑप्शन पढ़िए उसके बाद बताइए कंगारू मदर के लिए सबसे सही ऑप्शन और आंसर क्या होगा। चलिए उम्मीद है कि आप लोग को आंसर सभी दिख रहा होगा। तो यहाँ पे ये पहला ही ऑप्शन इस प्रश्न का राइट आंसर होगा, जो कि त्वचा से, त्वचा से त्वचा का संपर्क, स्तनपान, संक्रमण से बचाव, ये सभी जो है कंगारू मदर केयर के लिए सत्य हैं। ऑप्शन नंबर पहला इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। चलिए अगला प्रश्न लेते हैं और अगले प्रश्न को थोड़ा बड़ा कर दें जिससे कि स्पष्ट आप लोग को भी दिखे। चलिए इंग्लिश वाले भी पढ़ते रहेंगे क्योंकि इंग्लिश में भी ये प्रश्न को दिया गया है, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए उन्हें भी। तो चलिए देखते हैं, इसमें पूछा गया कौन सी दवा गर्भावस्था में परहेज है। तो गर्भावस्था के समय कौन सी दवा को नहीं देना चाहिए।
तो यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर डी में लिखा गया है इनलाप्रिल, इनलाप्रिल जो दवा नामक दवा है इसको गर्भावस्था के समय नहीं दिया जाना चाहिए। ठीक, तो यहाँ पे ऑप्शन जो सही हो जाएगा आपका वो डी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। इसी के साथ अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगले प्रश्न में है, एक मिनट, चलिए पढ़िए। स्वास्थ्य, स्वास्थ्य देखभाल सुविधा में स्वास्थ्य कार्यकर्ता जो है किन उपायों से टीकों की पर्याप्त सुरक्षा कर सकते हैं सिवाय एक को छोड़ करके। चलिए ऑप्शन देखते हैं। हाँ चलिए, दिख रहा होगा ऑप्शन आप लोग को, बताइए कौन सा वो है जिसके उपाय से सुरक्षा नहीं कर सकते हैं, बाकी सभी तो कर सकते हैं। ठीक, यहाँ पे एक ढूंढना है जिससे कि कारण ये नहीं किया जा सकता, क्योंकि यहाँ सिवाय लिखा है। ठीक, अच्छा प्रश्न था। तो यहाँ पे चलिए इंग्लिश वाले भी देखें। तो यहाँ पे दसवीं में डी ऑप्शन आपका राइट आंसर होगा, जिसमें लिखा गया है केवल रेफ्रिजरेटर के दरवाजे से टीके स्टोर कर सकते हैं। ऑप्शन नंबर इसका डी बिल्कुल राइट आंसर होगा। ये गलत है इसमें, बाकी सही जो है वो सभी सही है। ठीक, डी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। इसी के साथ लेते हैं अगले प्रश्न को, और अगले प्रश्न में है, एक मिनट थोड़ा इसको बड़ा कर देते हैं। चलिए उम्मीद है पहले प्रश्न को पढ़ लेते हैं। एक मरीज के लिए इंट्रावीनस हिपेरिन थेरेपी का आदेश दिया गया है। इस आदेश को क्रियान्वित करते समय एक महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता को नर्सिंग यूनिट में किस औषधि की उपस्थिति जो है सुनिश्चित करनी चाहिए। चलिए ऑप्शन को देखते हैं, कौन सा ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे जो सुनिश्चित करनी चाहिए वो औषधि है आपकी protamine sulphate. Option number D protamine sulphate जो है ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर इस प्रश्न का हो जाएगा। इसी के साथ बढ़ते हैं बारहवें प्रश्न की तरफ। बारहवें प्रश्न में पूछा गया है कि कृमिनाशक दवाओं को जीवों की वजह से होने वाली बीमारियों के इलाज के लिए इस्तेमाल किया जाता है, तो वो कौन से बीमारी है। चलिए, जीवाणु है, विषाणु है, प्रोटोजोआ या कीड़े हैं, जिसको वार्म के नाम से भी जाना जाता है। तो यहाँ पे जो कृमिनाशक दवाओं का प्रयोग किया जाता है वो कीड़ों से होने वाली बीमारियों इलाज के लिए, बीमारियों के इलाज के लिए किया जाता है। तो यहाँ पे कीड़े आपका ऑप्शन नंबर डी वार्म बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, एड्स के उपचार में पसंदीदा औषधि कौन सी है? जब जिस पेशेंट को एड्स का जो है कोई पेशेंट है वो एड्स की रोगी है, तो उसको सबसे पसंदीदा उपचार क्या है, उसकी दवा जो है।
तो तेरह नंबर में ऑप्शन नंबर जो सही होगा पहला ही जुडोबुडिन नामक जो है पसंदीदा दवा इसके लिए सबसे उपयोगी। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट, माफ़ कीजिए ए जो है सही हो जाएगा। ठीक, चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगले प्रश्न में है रक्त लिथियम स्तर की चिकित्सकीय सीमा क्या है? तो रक्त लिथियम स्तर की चिकित्सकीय सीमा क्या होगी ये इस प्रश्न में बताना है। तो यहाँ पे आपका जो ये सीमा होती है वो zero point eight M E Q upon L से लेकर के one point two M E Q upon L तक होती है। ऑप्शन नंबर इसका पहला ही राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है पंद्रहवां, जिसमें पूछा गया है कि प्रमुख एंटीसाइकोटिक दवाओं में क्या पाया जाता है। चलिए उम्मीद है कि प्रश्न और ऑप्शन सभी बराबर दिख रहा होगा आप लोग को। तो यहाँ पे जो ये दवाओं में पाया जाता है डोपामाइन के कार्य को अवरुद्ध करना ही इसमें पाया जाता है। ऑप्शन नंबर इसका पहला ही राइट आंसर हो जाएगा। पंद्रहवें का पहला बिल्कुल राइट आंसर होगा। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न में है किसे एंटीसेप्टिक विलयन से जीवाणु रहित नहीं किया जा सकता है, ये बताना है। चूषण कैथेटर है, एनीमा ट्यूब है या सर्जिकल कैंची है। इसको अगला प्रश्न है, अगला ऑप्शन है जो डी में लिखा गया है नासोगैस्ट्रिक ट्यूब। तो एंटीसेप्टिक विलयन से जो जीवाणु रहित नहीं किया जा सकता है वो है आपका सर्जिकल कैंची। ऑप्शन नंबर सी सर्जिकल कैंची कैंची जो है इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है सेवनटीन, सेवनटीन में है एक प्रकार की प्रस्तुति जिसको प्रेजेंटेशन के नाम से भी कह सकते हैं, जिसमें भ्रूण के नितंब श्रोणी इनलेट में उपस्थित होते हैं और भाजक को त्रिकास्थि होता है, उसको क्या कहा जाता है। चलिए देखते हैं, ऑप्शन स्क्रीन पे है। तो यहाँ पे उसको ब्रीच प्रेजेंटेशन के नाम से या ब्रीच उपस्थिति के नाम से कह सकते हैं। ऑप्शन नंबर इसका बी राइट आंसर होगा, ब्रीच प्रेजेंटेशन। चलिए बढ़ते हैं अठारहवें प्रश्न की तरफ। अठारहवें प्रश्न में है एक प्रसवोत्तर महिला को किस उद्देश्य के लिए केगल व्यायाम करने का निर्देश दिया जाना चाहिए। तो चलिए देखते हैं केगल व्यायाम क्या होता है। तो केगल व्यायाम चलिए देखते हैं सबसे पहले तो, और ये व्यायाम जो होता है इसमें महिलाओं, इस व्यायाम से जो महिलाओं में जो है हेल्प मिलता है वो यौन यौन से संबंधित विकार के साथ साथ मूत्र और गर्भाशय से संबंधित समस्याएं भी ठीक हो जाती हैं। ठीक, और ये जो निर्देश दिया जाता है ये ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर होगा। इसमें पेल्विक फ्लोर की मांसपेशियों को मजबूत करने के लिए दिया जाता है। ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए इसके साथ बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है प्रसव पीड़ा के दौरान किस तरीके से ऑक्सीटोसिन इंजेक्शन को अंतःशिरा रूप से प्रशासित किया जाता है।
तो ये ऑक्सीटोसिन इंजेक्शन जो है ये आप लोग को कमेंट करके बताना है, ये इंजेक्शन जो है किस समय पे दिया जाता है। तो प्रसव, प्रसव पीड़ा के दौरान इसको दिया जाता है, ठीक, इंजेक्शन, इंजेक्शन को। और ये जो दिया जाता है, ये जो दिया जाता है आपका, ये दिया जाता है इंट्रावेनस इन्फ्यूजन के माध्यम से। ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न का राइट आंसर होगा, इंट्रावेनस फ्यूजन। चलिए बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, प्रसव पीड़ा के पहले चरण की नैदानिक विशेषताओं में सभी शामिल है सिवाय एक को छोड़ करके, तो वो कौन सा है? तो यहाँ पे ये जो है आपका जो है योनि रक्तस्राव का तेज बहाव जो है ये इसमें नहीं शामिल है, बाकी जो है सभी इसमें शामिल है। तो डी ऑप्शन इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा आपका, क्योंकि इसमें कहा गया है सभी को छोड़कर एक, एक नहीं शामिल है, ठीक। तो सी ऑप्शन, डी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, बीसीजी वैक्सीन के पुनर्निर्माण के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले तनु क्या होते हैं? तो अगर बात करते हैं बीसीजी के सामान्य, क्या कहते हैं, बीसीजी के पुनर्निर्माण तनु के लिए जो उपयोग में लिया जाता है वो सामान्य सेलाइन होता है। तो यहाँ पे सामान्य सेलाइन बी ऑप्शन में लिखा गया, ये बिल्कुल राइट आंसर होगा। इस, और इसको सोडियम क्लोराइड के नाम से भी जाना जाता है, ठीक। ऑप्शन नंबर इसका जो है बी राइट आंसर होगा, ध्यान रखिएगा, सोडियम क्लोराइड भी कह सकते हैं। अगला प्रश्न है, मच्छर गंदे, जो गंदे और प्रदूषित पानी में पैदा होते हैं वो कौन से मच्छर हैं? एनाफिलीज है, क्यूलेक्स है, एंडीज है या फिर मैनसोनाइट्स। तो किस प्रकार के मच्छर जो है गंदे पानी में पैदा होते हैं? तो यहाँ पे आपका जो ये होते हैं क्यूलेक्स टाइप के मच्छर इसमें पैदा होते हैं। Option number Culex B option बिल्कुल राइट आंसर होगा इस प्रश्न का। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, शुद्ध प्रोटीन अधिकतम कि-, किसके उपयोग से मिलता है? तो सबसे अधिक जो प्रोटीन मिलता है या शुद्ध मिलता है, यहाँ पे शुद्ध की बात किया गया है, तो शुद्ध का तात्पर्य है कि सबसे अधिक, ठीक। तो ये सबसे अधिक जो प्रोटीन मिलता है वो सोयाबीन में मिलता है, सभी को मालूम है, ये प्रश्न है, डी ऑप्शन इसका सोयाबीन राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न लेते हैं। अगले प्रश्न में है, एक बार इस प्रश्न के साथ साथ थोड़ा और याद दिला दें आप लोग को कि अगर बात करते हैं हम प्रोटीन में, तो एक ग्राम प्रोटीन में कितनी कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है? तो चार कैलोरी प्रोटीन में, एक ग्राम प्रोटीन में चार कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है। वहीं पे बात करते हैं एक ग्राम वसा में, तो सबसे अधिक वसा में प्राप्त होता है कितना? नौ किलो कैलोरी प्राप्त होता है, ठीक। और कार्बोहाइड्रेट में भी चार किलो कैलोरी ही प्राप्त होती है, ध्यान रखिएगा। चलिए इसी के साथ बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगले प्रश्न में है, एक भारतीय वयस्क की अनुशंसित प्रोटीन आवश्यकता कितनी होती है?
तो एक कोई वयस्क मनुष्य जो भारत का है वो उसके लिए सबसे अधिक जो मानी गई है मानक है प्रोटीन की आवश्यकता कितनी होनी चाहिए। चौबीस नंबर का कौन सा ऑप्शन सही होगा? एक किलो कैलोरी बॉडी वेट के अनुसार या zero point one kilo calorie body weight के अनुसार ये दो किलो या फिर वन पॉइंट फाइव किलो ग्राम प्रति किलो। चलिए बढ़ते हैं इसके ऑप्शन की तरफ। तो पहला ही ऑप्शन एक ग्राम पर किलो बॉडी वेट के अनुसार ऑप्शन पहला है इस प्रश्न का राइट आंसर होगा, जो कि भारतीय वयस्क को प्रोटीन की आवश्यकता होती है। पहला ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगले प्रश्न में है प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र, जिसको पीएचसी के नाम से जाना जाता है, के तहत आने वाले क्षेत्रों में मिडवाइफों की तैनाती प्रभावित होती है। चलिए देखिए किस चीज़ में लिए प्रभावित होती है। तो ये जो है उस क्षेत्र में व्याप्त शिशु जन्म दर से ये प्रभावित होती है। ऑप्शन नंबर जो है पहला इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। लेते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है गैस गैंग्रीन किससे संबंधित है? तो गैस गैंग्रीन जो संबंधित है ये किससे संबंधित है? ऑप्शन आपकी स्क्रीन पे है, कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो यहाँ पे क्लाइस्ट्री क्लाइस्ट्रीडियम हिस्टोलिटिकम, यहाँ पे ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। एक मिनट एक मिनट, यहाँ पे डी ऑप्शन में ये लिखा गया है क्लास्ट क्लास्ट्रीडियम और परफ्रिंजेंस, ठीक है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा, ना कि सी। ठीक, चलिए ये ऑप्शन सही हो जाएगा, डी ऑप्शन इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। देख लीजिए जो कि गैस गैंग्रीन से संबंधित है। डी ऑप्शन सही होने के साथ बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है एक बेसिलस जो प्लेग का कारण होता है उसे क्या कहते हैं? तो बात करते हैं अगर प्लेग की, तो ये प्लेग एक छुआछूत की बीमारी है जो चूहों के माध्यम से फैलती है। ठीक, प्लेग नामक जो बीमारी है ये छुआछूत बीमारी है और चूहे से ये फैलती है, जो येरसिनिया पेस्टिस नामक जीवाणु से होता है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो पहला ही होगा एर्सिनिया पेस्टिस से ये फैलती है, इसका मुख्य कारण यही है। ऑप्शन नंबर इसको ये कहेंगे। ठीक, तो पहला ही राइट आंसर इस प्रश्न का हो जाएगा। और बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगले प्रश्न में है ऑपरेंट किसके द्वारा प्रतिपादित की गई थी? ऑपरेंट का तात्पर्य है क्रिया प्रसूत अनुबंधन का सिद्धांत जो दिया गया है वो किस मनोवैज्ञानिक के द्वारा दिया गया है, यहाँ पे ये बताना है। और ये जो वैज्ञानिक का नाम है उनको उन्होंने जो इस पे प्रयोग किया है वो विभिन्न जानवरों पर किया है, लेकिन सबसे अधिक जो है चूहे और कबूतर पर इनको महत्व दिया गया है। तो यहाँ पे ये बी एफ स्किनर हैं, ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो सही होगा आपका B B F Skinner right answer हो जाएगा। इन्हीं के द्वारा ऑपरेंट को प्रतिपादित किया गया है। ठीक, चलिए इसी के साथ बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। और अगला प्रश्न है जठर रस का निर्माण कहाँ होता है?
तो जठर रस जो होता है, जिसको गैस्ट्रिक जूस के नाम से भी जानते हैं, उसका निर्माण कहाँ पे होता है? अच्छा प्रश्न है। तो बात करते हैं हम जठर रस की। तो जठर रस का निर्माण जो होता है वो अमाशय में, जिसको स्टोमक के नाम से जानते हैं, अमाशय में होता है। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। और इसमें क्या होता है, इसमें हाइड्रोक्लोरिक एसिड होता है, जिसको एच सी एल के नाम से जानते हैं। और पोटेशियम क्लोराइड और सोडियम क्लोराइड भी इसमें पाया जाता है। यही जो है प्रोटीन के पाचन में सहायता करता है। ठीक, चलिए अच्छा प्रश्न था। सी ऑप्शन इस प्रश्न का राइट आंसर होगा अमाशय। अगला प्रश्न है, आपातकालीन स्थिति में जब मरीज अपना रक्त समूह बताने में असमर्थ हो, कोई मरीज है और वो अपना जो है रक्त समूह बताने में असमर्थ हो जाता है आपातकाल का समय पर, तो स्पेस है रक्त समूह के साथ क्रॉस मैच करना सुरक्षित रहता है। तो किस ब्लड ग्रुप के साथ उसको क्रॉस मैच किया जाता है ये बताना है। अच्छा प्रश्न है। तो यहाँ पे ये जो ओ नेगेटिव होता है ये सबसे अच्छा माना जाता है और ये जो है क्या कहते हैं, डोनेट भी, डोनेट सर्वदाता भी इसको कहा जाता है। ऑप्शन नंबर जो है इसका ऑप्शन पहला ही राइट आंसर होगा ओ नेगेटिव, ध्यान रखिएगा। इसी के साथ बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, वायुकोशिकीय दीवारों की क्षति को क्या कहते हैं? वायुकोशिकीय दीवारों की क्षति को जो कहा जाता है वो कहा जाता है वातस्फीति। ऑप्शन नंबर सी वातस्फीति, वातस्फीति इस प्रश्न का राइट आंसर सी हो जाएगा, जिसको एल्बी एल्वियोलर वाल के नाम से भी जाना जाता है। चलिए इसी के साथ अगला प्रश्न लेते हैं। अगले प्रश्न में ग्लूकोज का वृक्कीय सीमा रेखा मान क्या है? अच्छा प्रश्न है थर्टी टू में। तो इसका जो रेखा समय सीमा रेखा मान है वो एक सौ अस्सी एम जी अप प्रति डी एल के है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, कपालीय तंत्रिकाओं में कुल कितने जोड़े होते हैं? कपालीय जोड़े में, कपालीय तंत्रिकाओं में कुल जोड़े जो होते हैं वो आपके बारह जोड़े, एक मिनट, हाँ बारह जोड़े इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो इसका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर होगा। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता को, महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता क्या देखती है जिससे एक नवजात शिशु के श्वसन संकट विकसित होने का संदेह हो जाता है? तो चलिए देखते हैं वो क्या नज़र आ जाता है उसको जिससे ये समस्याएं उत्पन्न हो जाती हैं। तो यहाँ पे फ्लेयरिंग नयर्स उसको दिखता है जिससे ये संदेह हो जाता है। ऑप्शन नंबर इसका पहला ही फ्लेयरिंग, फ्लेयरिंग नयर्स ऑप्शन सही हो जाएगा। तो इसके बाद बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। पैंतीसवां प्रश्न देखते हैं। पैंतीसवें प्रश्न में है, कि जो है कि शिशु को कितने महीने तक माँ, सिर्फ माँ का दूध पिलाना चाहिए। अच्छा प्रश्न है, सभी लोग को मालूम है। तो शिशुओं को जो माँ का दूध पिलाना चाहिए लगभग कम से कम छः महीने तक तो उसको पिलाना ही चाहिए। तो यहाँ पे ऑप्शन जो है डी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, गोमेज वर्गीकरण का उपयोग किस बच्चों की स्थिति को श्रेणीक्रम करने के लिए किया जाता है? आप लोग बताएंगे कौन सा ऑप्शन इसका सही होगा। छत्तीस नंबर का ऑप्शन आपकी स्क्रीन पे है, दिख ही रहा होगा। चलिए बताइए कौन सा ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। तो यहाँ पे गोमेज वर्गीकरण बच्चों में प्रोटीन ऊर्जा कुपोषण को वर्गीकृत करने के लिए किया जाता है। ऑप्शन नंबर इसका जो सही होगा सी, प्रोटीन ऊर्जा कुपोषण बिल्कुल राइट आंसर इस प्रश्न का हो जाएगा। ठीक, चलिए सी ऑप्शन सही होने के साथ अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, नवजात का प्रथम मल क्या कहलाता है? कोई भी नवजात जब प्रथम बार मल को त्यागता है तो उसको क्या कहा जाता है उस मल को? तो उसको हम लोग मिकोनियम के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का राइट आंसर होगा, जो कि साइंस भाषा में मिकोनियम कहा जाता है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, रोड टू हेल्थ किसको इंगित करता है? चलिए ऑप्शन आपकी स्क्रीन पे है, बताइए रोड टू हेल्थ इंगित किसको करता है? संतुलित आहार को, बच्चों की शारीरिक वृद्धि को, या फिर परिवार का स्वास्थ्य, या फिर बच्चे की शिक्षा को। अड़तीस नंबर का कौन सा सही होगा? रोड टू हेल्थ बच्चों की शारीरिक वृद्धि को इंगित करता है। इसमें क्या होता है, एक कार्ड दिया जाता है जो वर्ष में पाँच वर्ष, जो जन्म से पाँच वर्ष तक बच्चों की शारीरिक वृद्धि की निगरानी में सहायता करता है। आप लोग के यहाँ कोई छोटा बच्चा जब जन्म लेता होगा तो देखे होंगे एक कार्ड मिलता है ना, ठीक, तो वही जो है आपका रोड टू हेल्थ कार्ड उसी को कहा जाता है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो सही होगा बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। ठीक, बी ऑप्शन सही होने के साथ बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, जो बच्चों के शारीरिक वृद्धि में सहायता करता है। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है, पहले प्रश्न को पढ़ लेते हैं क्योंकि प्रश्न थोड़ा लंबा है। तो प्रश्न में कहा गया है कि एक महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता प्रसव कक्ष में एक नवजात प्रसव के प्रसव में सहायता कर रही है। प्रसव के पश्चात बाष्पीकरण द्वारा ऊष्मा की हानि को रोकने के लिए वह क्या तैयार करती है। चलिए देखते हैं, ये प्रश्न जो है अगले, इसके पहले भी प्रश्नों में हम लोग देख चुके हैं इस टाइप के प्रश्न को, लेकिन इसमें भी जिक्र कर लेते हैं। तो चलिए देखते हैं इसमें कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो बात करते हैं प्रसव के बाद वाष्पीकरण द्वारा जो ऊष्मा की हानि को रोका जाता है वो ओवरहेड रेडिएंटर वार्म के नीचे रखा जाता है, जिससे तापमान स्थिर बना रहता है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी इसका शिशुओं को ओवरहेड ओवरहेड रेडी रेडिएंट वार्म के नीचे रखती है। ठीक, तो ऑप्शन नंबर इसका जो है डी राइट आंसर हो जाएगा। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगले प्रश्न में है प्लेसेंटा का लगभग वजन जो है कितना होता है। चलिए प्लेसेंटा का वजन कितना होता है?
तो ये जो बच्चा होता है, शिशु जो होता है छोटा, वो प्लेसेंटा के वजन का एक बटे छः भाग होता है, एक छठा भाग होता है। तो यहाँ पे बी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा, वन बाई सिक्स शिशु के वजन का, ठीक। तो बी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है फोर्टी वन का, तो इसमें पूछा गया है जननांग भ्रूणीय, उसके बाद फिर स्पेस है, किससे विकसित होते हैं? तो जो जननांग भ्रूणीय होते हैं वो किससे विकसित होते हैं, ये प्रश्न में पूछा गया है। तो ये मीजोडर्म के माध्यम से जो है विकसित होते हैं। ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी मीजोडर्म आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है फोर्टी टू, तो छियालीस गुणसूत्रों के स्थान पर प्रत्येक कोशिका में सैंतालीस गुणसूत्र होना किसके होने का लक्षण है? अगर मान लीजिए सभी जो है हमारे मनुष्यों में जो है गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है, तेईस जोड़ी, यानी कि छियालीस गुणसूत्र पाए जाते हैं, जिसको तेईस जोड़ी के नाम से भी जाना जाता है। लेकिन यदि अगर एक सैंतालीस गुणसूत्र हो जाए तो ये किसका लक्षण होगा, ये बताना है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर पहला ही डाउन सिंड्रोम के लक्षण हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर जो है पहला इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है सीओपीडी में कौन सी स्थिति शामिल नहीं है? सीओपीडी ये है आपका सीओपीडी, इसमें क्या स्थिति जो है शामिल नहीं है, ये इस प्रश्न में ये पूछा गया है। तो सीओपीडी की फुल फॉर्म की बात करते हैं तो इसका पूरा नाम जो है, इसका नाम है क्रॉनिक ऑब्ज ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज। तो ये एक जो है फेफड़े से संबंधित बीमारी है, तो इसमें क्या शामिल नहीं है? तो ये निमोनिया जो है ये शामिल नहीं है। ऑप्शन नंबर डी निमोनिया इसका राइट आंसर हो जाएगा, बाकी सभी इससे संबंधित है। ठीक, चलिए इसी के साथ बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हेपेटाइटिस सी सबसे ज़्यादा अधिक किससे फैलता है? संक्रमित रक्त से या फिर आकस्मिक गले लगना और चूम चूमना से। अगला है यौन संपर्क से, स्तन का दूध से। तो हेपेटाइटिस सी, चलिए बताइए ये किसके माध्यम से सबसे ज़्यादा फैलता है? तो यहाँ पे जो संक्रमित रक्त होता है एक दूसरे, जैसे कोई मरीज है तो उसको कोई संक्रमित रक्त प्रदान कर देता है तो ये उसके माध्यम से फैलता है सबसे अधिक। ऑप्शन नंबर इसका पहला ही राइट आंसर होगा। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में ट्रैकोमा के संचरण की विधि क्या है? अच्छा प्रश्न है। बात करते हैं ट्रैकोमा की। सबसे पहले जान लीजिए ट्रैकोमा के, कुछ लोग तो ट्रैकोमा की नहीं जानते होंगे। तो ट्रैकोमा जो है ये आंखों से संबंधित एक संक्रमण रोग है। ठीक, किससे संबंधित? आंखों से संबंधित। तो ये जो रोग है वो जो जीवाणु क्लैमाई क्लैमाइडिया ट्रैकोमैटिक के कारण होता है, ये रोग जो होता है। ठीक, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो सही होगा वो बी ऑप्शन सही होगा, ये अप्रत्यक्ष संपर्क है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा, जो कि अप्रत्यक्ष संपर्क संचरण से फैलता है। ऑप्शन नंबर इसका बी राइट आंसर होगा। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है पाइरिडॉक्सिन का दूसरा नाम बताना है। तो ये जो आपका विटामिन होता है और वो विटामिन सिक्स जो होता है उसी का दूसरा नाम क्या कहते हैं, उसका जो वैज्ञानिक नाम है उसको पायराडॉक्सिन के नाम से जानते हैं। तो डी ऑप्शन इसका B, vitamin B six right answer हो जाएगा इसका। बढ़ेंगे इसके अगले प्रश्न की तरफ। अगले प्रश्न में है, वयस्कों में अस्थि मृदुता किसकी कमी के कारण होती है? अस्थि मृदुता, चलिए ये शब्द जो है अस्थि मृदुता ये ढूंढना है, ये किसकी कमी के कारण होती है। तो जहाँ पे अस्थियों की बात आ जाती है वहाँ पे सबसे पहले विटामिन डी सबसे महत्वपूर्ण हो जाता है, ठीक। तो अस्थि मृदुता में विटामिन डी जो है इसकी कमी के कारण ये होती है। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। विटामिन डी के सही होने के साथ बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगले प्रश्न में है, सभी एक तरह की हीमोलाइटिक एनीमिया है सिवाय एक को छोड़ करके, तो एक नहीं है बाकी सभी है यहाँ पे अड़तालीस नंबर में। तो वो है जी सिक्स पी डी की कमी, ये जो है इसकी जो है इसमें नहीं आएगा, बाकी सभी इसके अंतर्गत आएंगे। तो ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा, जिसमें लिखा गया है जी सिक्स पी डी की कमी, तो डी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, किस हड्डी की कॉलर बोन, किस हड्डी को कॉलर बोन हड्डी कहा जाता है? चलिए देखते हैं कॉलर बोन हड्डी को किस नाम से जाना जाता है। तो यहाँ पे जिसको हंसुली कहा जाता है, छोटे बच्चे जब देखे होंगे छोटे बच्चे, तो यहाँ कॉलर के पास में एक हड्डी होती है जिसको हंसुली के नाम से जाना जाता है और उसको हम लोग वैज्ञानिक भाषा में क्लाविकल के नाम से जानते हैं। तो बचपन में जो छोटे बच्चे होते हैं उनकी वो उखड़ जाती है तो बहुत पेन होता है तो उसको बैठाया जाता है, सुने होंगे आप लोग जिसको हंसुली के नाम से जाना जाता है, ठीक। तो उस, उसी को क्लाविकल के नाम से भी जाना जाता है, उसी को कॉलर बोन कहा जाता है। तो यहाँ पे जो है D option clavicle right answer हो जाएगा, ठीक। इसी को हंसली कहा जाता है। क्या कहा जाता है? हंसली कहा जाता है, ध्यान रखिएगा। चलिए इसी के साथ अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, अंडोत्सर्ग के लिए उत्तरदायी हार्मोन कौन सा है? पचास का ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। थोड़ा तेजी के साथ चल रहे हैं क्योंकि समय ज़्यादा बीत रहा है, ठीक। तो यहाँ पे डी ऑप्शन सही होगा जो कि अंडोत्सर्ग के लिए उत्तरदायी हार्मोन होगा, ठीक। चलिए इसी के साथ बढ़ते हैं अगले प्रश्न में, रजोनिवृत्त होने की औसत उम्र क्या होगी? रजोनिवृत्त होने की औसत उम्र का तात्पर्य यह है कि ये जो समाप्त हो जाती है वो कितने आयु की उम्र में समाप्त हो जाती है। तो ये लगभग सही उम्र जो है इसका 45 वर्ष है, बट ये कुछ पहले भी हो सकता है बाद में भी हो सकता है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन 45 वर्ष आप लगाइएगा, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
और इसमें क्या होता है कि जिसमें इसके माध्यम से महिलाओं का मासिक धर्म जो आता है हर महीने वो समाप्त हो जाता है, ठीक। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, कोशिकाओं की संख्या की वृद्धि को क्या कहा जाता है? अच्छा प्रश्न है। और जब कहीं भी कोशिकाओं की संख्या में अनियंत्रित वृद्धि हो जाती है तो वो कैंसर का रूप ले लेता है, ये भी ध्यान रखिएगा। जो कैंसर बनता है वो किसी जीवाणु विषाणु के माध्यम से नहीं बनता है, वो किससे होता है? वो कोशिकाओं के अनियंत्रित वृद्धि के कारण हो जाता है। चलिए बावन नंबर का ऑप्शन नंबर जो है हाई हाइपरप्लेक्सिया उसको कहा जाता है, जहाँ पे कोशिकाओं की संख्या में वृद्धि हो जाती है। ऑप्शन नंबर पहला इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। लेते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है, कौन जो है डाउन सिंड्रोम की विशेषता नहीं है? तो डाउन सिंड्रोम में अभी हम लोग ऊपर के प्रश्नों में देखे हैं तो उसमें क्या होता है, छियालीस गुणसूत्र मानव की मानव में पाए जाते हैं, लेकिन जब सैंतालीस हो जाता है तो वहाँ पे डाउन सिंड्रोम हो जाता है, तो वहाँ पे हो जाता है जब बढ़ जाता है, लेकिन यहाँ पे नहीं पूछा गया है, नहीं होता है, तो इसका मतलब कमी हो जाना चाहिए, ठीक। तो चलिए देखते हैं ऑप्शन, लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ है नहीं, तो ऑप्शन देखते हैं कौन सा इसका राइट आंसर होगा। तो यहाँ पे डी ऑप्शन, जिसको माइक्रोसिफली के सिफेली के नाम से जानते हैं, इसके कारण डाउन सिंड्रोम होता है, ये भी ध्यान रखिएगा। चलिए डाउन सिंड्रोम माइक्रोसिफली के नाम से जानते हैं और नहीं होता है ये जानते हैं, ठीक। और जो होता है उसको जो है गुणसूत्रों की संख्या अधिकता के कारण हो जाती है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा, जो कि नहीं है। चलिए बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, बच्चों में विटामिन डी की कमी से कौन सा रोग होता है? तो विटामिन डी की कमी से होने वाला रोग जो है वो कौन सा है? अच्छा प्रश्न है। तो ये है रिकेट्स। ये छोटे बच्चों में आपको अधिकांशतः देखने को मिलेगा। रिकेट्स रोग जो है ये विटामिन डी की कमी से होता है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है, एक आवश्यक अमीनो अम्ल की पहचान करनी है इसमें। तो अमीनो अम्ल जो होते हैं हमारे, वो हमारे शरीर को जो आवश्यकता होती है वो बीस अमीनो अम्ल की आवश्यकता होती है। तो हमारे शरीर में जो उपस्थित होते हैं उनको अनावश्यक अमीनो अम्ल के नाम से जाना जाता है, लेकिन वो उनकी संख्या दस होती है। और जो हमारे शरीर में उपस्थित नहीं होते हैं उनको आवश्यक अमीनो अम्ल के नाम से जाना जाता है। और इनको जो प्राप्त किया जाता है वो खान पान की जो होता है उसके माध्यम से इसको प्राप्त किया जाता है, ठीक। तो ध्यान रखिएगा। चलिए देखते हैं इसमें कौन सा सही होगा ऑप्शन। तो यहाँ पे आपका जो ऑप्शन सही हो जाएगा वो ऑप्शन है आपका सी ऑप्शन, जिसको बेलिन के नाम से जाना जाता है। चलिए तो इसका option number C valine right answer होगा। अभी आगे के प्रश्नों में हम इसके प्रश्नों को, इस टाइप के प्रश्नों को और जिक्र करेंगे। चलिए अगला प्रश्न है, किस अवस्था में विटामिन ए की जो है आवश्यकता सबसे कम हो जाती है, न्यूनता होती है?
तो 56 का ऑप्शन नंबर डी सही होगा। वृद्धावस्था में विटामिन ए की जो है सबसे कम आवश्यकता हो जाती है। ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। तो इसमें देखिए आंखों जो विटामिन ए की कमी से रतौंधी होता है ना, तो उसी में आंखों की रोशनी थोड़ा हल्का हो जाती है, तमाम प्रकार की जो है समस्याएं आनी शुरू हो जाते हैं और ग्रंथियां भी जो हैं सिकुड़ जाती हैं, नाखून वाखून वगैरह सब अपना सब अजीब सा हो जाता है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं थोड़ा तेजी के साथ। इसमें है उच्च संतृप्त वसा वाले आहार को किससे जोड़ा जा सकता है? तो यहाँ पे हृदय के रोग से जोड़ा जा सकता है, जिसमें उच्च संतृप्त वसा वाले जो है आहार हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर इसका बी इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। इसी के साथ बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है 58 का, दालों के पोषण गुण में वृद्धि करने का सबसे अच्छा तरीका कौन सा है? तो इसका जो है अंकुरित करना ही इसका सबसे अच्छा तरीका है। डी ऑप्शन इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। जब आप लोग जैसे चने को भिगाते हैं, गेहूं को भिगाते, थोड़ा हल्का दाल के पोषण जो अंकुरित हो जाते हैं तो ये सबसे अधिक पोषित हो जाते हैं। ठीक, तो डी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है कैल्शियम के अवशोषण के लिए उत-, क्या आवश्यक है? तो कैल्शियम की आवश्यकता स-, जो अवशोषण होता है उसके लिए क्या आवश्यक है? तो उसके लिए आवश्यक है आपका विटामिन डी और इसमें कैल्शियम पाया भी जाता है। ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है आंशिक पक्षपा-, पक्षाघात वाले रोगों की सहायता करते समय महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता कर, महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता को सहयोग देना चाहिए। तो किस चीज़ के लिए सहयोग देना चाहिए, चलिए बताइए, ऑप्शन आपके सामने है। तो यहाँ पे कमज़ोर साइड पर जो है सबसे अधिक सहयोग देना चाहिए। ठीक, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे पहला ही राइट आंसर होगा। इसी के साथ अगला प्रश्न है रेनल आर्टेरियोग्राफ के आर्टियोरे, अ, माफ़ कीजिए, रेनल आर्टेरियोग्राम के बाद सही नर्सिंग हस्तक्षेप क्या है? चलिए ऑप्शन आपके स्क्रीन पे है, कमेंट करके बताइए कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा इस प्रश्न का। 61 में तो यहाँ पे जो ऑप्शन सही होगा वो बी ऑप्शन आपका राइट आंसर होगा, जिसमें सीडेटिक प्रशासित करना ही इसमें हस्तक्षेप होता है। ऑप्शन नंबर इसका बी राइट आंसर हो जाएगा। इसी के साथ अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगले प्रश्न में है एक बोतल से एक औंस ग्लास में तरल औषधि उड़ेलते समय बोतल के लेबल को किस तरह रखना चाहिए? तो यहाँ पे बोतल के लेबल को जो रखा जाता है वो रखना चाहिए हाथों के विपरीत दिशा में रखना चाहिए। ऑप्शन नंबर पहला ही हाथों के विपरीत दिशा, ऑप्शन नंबर इसका जो सही है पहला ही सही हो जाएगा। इसी के साथ बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगले प्रश्न में है कि सभी कोल्ड एप्लीकेशंस, एप्लीकेशन देने के उद्देश्य हैं सिवाय एक को छोड़ करके।
कोल्ड एप्लीकेशन जो देने के उद्देश्य हैं वो तीन है, एक नहीं है, उसी को बताना है जो नहीं है। तो यहाँ पे जो नहीं है वो मस्तिष्क की ओर परिसंचरण को बढ़ाने के लिए ऑप्शन नंबर सी जो है इसका राइट आंसर होगा। इसी का ये उद्देश्य नहीं है, बाकी जो है सभी उद्देश्य हैं। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। लेते हैं अगले प्रश्न को। अगले प्रश्न में है यहाँ पे जो लिखा गया है ओंडसेट्रोन, ओंडसेट्रोन आठ ग्राम, उसके बाद भी फोर आईवी दवा कीमियोथेरेपी से पहले किसको रोकने के लिए दी जाती है? तो यहाँ पे ये उल्टी को रोकने के लिए दी जाती है इस दवा को। ऑप्शन नंबर यहाँ पे वो वोमिटिंग या उल्टी राइट आंसर इस प्रश्न का हो जाएगा। ठीक, चलिए इसी के साथ पैंसठ नंबर के प्रश्न को देखा जाए। इसमें पूछा गया है कि आयरन के अवशोषण को बढ़ाने के लिए रोगियों को आयरन की खुराक कब लेना, कब लेने की सलाह दी जानी चाहिए? खाने से पहले, सोते समय, खाने के बाद या फिर खाने के साथ में। अच्छा प्रश्न है, फिफ्टी सिक्सटी फाइव का कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो बात करते हैं आयरन के अवशोषण की। तो यहाँ पे रोगियों को आयरन की खुराक खाने के बाद लेना चाहिए। ऑप्शन नंबर सी खाने के बाद यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, पर्टुसिस को इस रूप में भी जाना जाता है। तो किस रूप में जाना जाता है? चलिए देखिए, आंतों का बुखार, काली खांसी, जर्मन खसरा या फिर रुबेला के नाम से जाना जाता है। तो यहाँ पे इसको काली खांसी के नाम से जाना जाता है, पर्टुस, पर्टुसिस को। ठीक, तो बी ऑप्शन यहाँ पे काली खांसी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, कौन सा रक्तस्राव विकार है? रक्तस्राव का विकार का तात्पर्य है कि जो है ब्लड बहना ही कह सकते हैं, मतलब ब्लड जो है अगर कहीं कट जाता है, छिल जाता है तो ब्लड जो है बहता रहता है, बंद नहीं होता, उसी को यहाँ पे पूछा गया है। तो ये जो होता है विटामिन के की कमी से होने वाला रोग है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो सही होगा सी ऑप्शन, हीमोफीलिया नाम रोग उसको कहा जाता है। ठीक, और ये जो है एक अनुवांशिक विकार भी है, ये भी ध्यान रखिएगा। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, ओसलर नोड्स के लक्षण कौन से हैं? ओसलर नोड्स के लक्षण जो हैं वो संक्रमित अंतर्हृदय शोध, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर होगा इस प्रश्न का। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, तीव्र अग्नाशय शोथ की जांच के लिए किसका चयन करेंगे? यदि तीव्र अग्नाशय शोथ की जांच करना है तो वो किस माध्यम से किया जाएगा? एक्सरे के माध्यम से, सीटी स्कैन के माध्यम से, यूएसजी के माध्यम से या फिर ईआरसीपी के माध्यम से करेंगे। 69 का कौन सा ऑप्शन सही होगा? कमेंट करके आप लोग कमेंट बॉक्स में आंसर दें।
अग्नाशय शोध की बात किया गया है यहाँ पे, और वो भी तीव्र गति से, तो यहाँ पे ये सिटी स्कैन के माध्यम से करेंगे अग्नाशय। ऑप्शन नंबर इसका बी राइट आंसर हो जाएगा। ठीक, ध्यान रखिएगा बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, एक महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता निचली आंत को धोने व एक मिनट क्या है, हाँ, निचली आंत को धोने व उसकी सामग्री निकालने के लिए एनीमा की तैयारी कर रही है। एक वयस्क के लिए पानी की मात्रा कितनी होनी चाहिए? चलिए सेवेंटी का ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा? तो जो पानी की मात्रा होनी चाहिए वो साढ़े सात सौ से लेकर के एक हज़ार एम एल तक होनी चाहिए, लगभग कह सकते हैं एक लीटर से और साढ़े सात सौ ग्राम के मध्य में होनी चाहिए, मिलीलीटर तक होनी चाहिए। ऑप्शन नंबर पहला इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, बुखार का तापमान अधिकतम अधिक रूप अधिक रूप से परिभाषित किया गया है। तो बुखार का तापमान जो है यहाँ पे सेल्सियस में बताना है कि कितना होता है। एक सामान्य अगर कोई जैसे हम लोग के जो सामान्य ताप होता है तो वो कितना होना चाहिए कि बुखार ना हो तब। तो यहाँ पे ये सामान्य ताप तो जो होता है वो सैंतीस डिग्री सेल्सियस होता है, बुखार नहीं होता है, ठीक। लेकिन यहाँ पे बुखार का तापमान अधिकतम बताना है कितने पर होगा, तो अड़तीस डिग्री जब हो जाएगा तो बढ़ जाएगा, यानी सैंतीस से जब बढ़ेगा तभी तो बुखार होगा। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर पहला ही अड़तीस डिग्री सेल्सियस राइट आंसर हो जाएगा। और बात करते हैं यहाँ पे अगर फ़ारेनहाइट की, तो यहाँ पे जो सामान्य ताप होता है, जैसे ये सामान्य ताप है सैंतीस डिग्री, और फ़ारेनहाइट में जो सामान्य ताप होगा वो अट्ठानबे, एक मिनट, अट्ठानबे दशमलव छः फ़ारेनहाइट सामान्य ताप होता है, ठीक। चलिए, और इसके आगे जब वो बढ़ जाता है तो बुखार आ जाता है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, पॉजिटिव बास्केट जो है किसका संकेत है? बहत्तर नंबर का पॉजिटिव, पॉजिटिव बास्केट जो संकेत है वो अल्प कैल्शियम रक्तता का संकेत है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे पहला ही अल्प कैल्शियम रक्तता सही हो जाएगा। यही जो है आपके पॉजिटिव बास्केट का इंगित करता है। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगले प्रश्न में है, कौन जो है मधुमेह रोग का एक नैदानिक प्रत्यक्षीकरण नहीं है? तो मधुमेह जिसको हम लोग डायबिटीज के नाम से भी जानते हैं, उसके नैदानिक प्रत्यक्षीकरण के लिए नहीं उपयोगी है वो कौन सा है? तो वो है आपका हाइपरनेट्रोमिया। ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का राइट आंसर होगा, हाइपरनेट्रोमिया, ठीक। सी ऑप्शन डी जो है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा और बाकी तीनों जो है इससे संबंधित हैं। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, उच्च, बहुत उच्च तापमान कुछ घंटों या दिनों के भीतर ही अचानक सामान्य होने को क्या कहते हैं?
तो यहाँ पे जो कहा जाएगा, जैसे कि जब शरीर का तापमान सामान्य से अधिक हो जाए तो उस दशा को ज्वर या बुखार कहते हैं। तो यहाँ पे पहला ही ऑप्शन राइट आंसर होगा। इसको क्राइसिस बुखार के नाम से जाना जाता है। जब कुछ ही घंटों में या कुछ दिनों के भीतर अचानक सामान्य से हो जाता है, ठीक। तो यहाँ पे पहला ही ऑप्शन राइट आंसर होगा, इसको क्राइसिस बुखार के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न है, कैटिपनिया का अर्थ क्या है? तो कैट, एक मिनट, टेकिपनिया, चलिए बताइए टेकिपनिया का अर्थ क्या है? ऐसे ऐसे शब्द हैं इसमें कि पढ़ने में भी प्रॉब्लम हो। चलिए बताइए ऑप्शन कौन सा सही होगा, टेकिपनिया का अर्थ क्या होगा इसमें? तो ऑप्शन नंबर इसका 75 का बी ऑप्शन सही होगा, जो कि श्वसन दर का अधिक होना ही इसका अर्थ होता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो है बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, अत्यधिक उल्टी व रक्तस्राव किसके परि, परि, परिणत होते हैं या परिणाम होते हैं? तो ये हाइपोवोलीमिया के परिणत या परिणाम होते हैं। ऑप्शन नंबर यहाँ पे पहला ही हाइपरवोलीमिया सही हो जाएगा। 77 पे चलते हैं। इसमें है वृषण के विषाक्त ट्यूमर को किस रूप में जाना जाता है? अच्छा प्रश्न है। तो कैंसर का प्रकार जो होता है वो मेलानोमा होता है, जैसे पहले ऑप्शन में लिखा गया है, ध्यान दीजिएगा, पहले ऑप्शन में मेन मेलानोमा लिखा गया है, तो ये त्वचा के कैंसर से संबंधित है, ठीक। वहीं पे सेमिनोमा जो ऑप्शन बी में लिखा गया है ये वृषण से संबंधित है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो सही होगा बी ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। लगे हाथ देख लेते हैं लिम्फोफोमा, लिम्फोमा को, तो ये जो होता है ये लिम्फ कैंसर होता है, इसमें लिम्फ संबंधित होता है, ठीक। और अगला प्रश्न जो है विल्म्स ट्यूमर जो होता है ये किडनी से संबंधित होता है, ध्यान रखिएगा। लेकिन यहाँ पे आपका पूछा गया है वृषण के विषाक्त ट्यूमर जो होते हैं वो सेमिनोमा होते हैं। ऑप्शन नंबर इसका जो है बी राइट आंसर हो जाएगा, इस प्रश्न का बी ऑप्शन सही होगा। अगला प्रश्न है, कंठमाला या गलसुआ का उद्भव काल कितना है? तो कंठमाला या गलसुआ जो होता है इसका उद्भव काल जो होता है वो 16 से 18 दिन में ये दिखने लगता है, ठीक। तो पहला ही ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा, 18 दिन दिया गया है, ये 16 से 18 दिन में ये दिखने लगता है। ऑप्शन नंबर इसका पहला राइट आंसर होगा। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगले प्रश्न में है, स्तन के कैंसर में मौजूद ऑन्कोजीन्स क्या होते हैं? तो कैंसर का अध्ययन जो कह, कहलाता है वो ऑन्कोलॉजी के नाम से जाना जाता है। ये भी ध्यान दीजिए, कहीं कहीं पूछा जाएगा, आपसे पूछ सकते हैं कि कैंसर के अध्ययन को क्या कहा जाता है, तो कैंसर के अध्ययन को ऑन्कोलॉजी कहा जाता है। तो यहाँ पे ऑन्कोजीन्स जो है स्तन कैंसर में क्या मौजूद होता है ये बताना है।
तो यहाँ पे जो मौजूद होते हैं वो बी आर सी ए मौजूद होता है। Option number B, B R C A बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न का, ऑप्शन बी। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, थ्रोम्बोसाइटोपेनिया शब्द का अर्थ क्या है? एक मिनट, थोड़ा ऑप्शन भी साथ में देखते हैं तो अच्छा रहेगा। चलिए, दिख रहा होगा ऑप्शन। तो थ्रोम्बोसाइटोपेनिया का अर्थ क्या है ये बताना है। तो इसका बी ऑप्शन सही हो जाएगा, जो कि कम प्लेटलेट्स काउंट जो करता है इसी का शब्द, इसका अर्थ यही सीधा हो जाएगा। ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। लेते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है, यदि संदिग्ध आत्मनिरीक्षण के साथ छः महीने के शिशु के लिए कौन सी निदान प्रक्रिया सबसे अच्छी मानी जाएगी? तो बात करते हैं सबसे पहले संदिग्ध आत्मनिरीक्षण के निदान की। तो ये जो होता है छः महीने के शिशुओं के लिए ये निदान प्रक्रिया किया जाता है और इसमें जो है आपका जैसे कि कोलेंजियोग्राफी के माध्यम से किया जाता है। ऑप्शन नंबर डी जो है कोलेंजियोग्राफी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक, तो इसके साथ डी ऑप्शन सही होने के साथ बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, वर्तमान अनुशंसा के अनुसार कंठमाला रोग, जिसको गलसुआ के नाम से भी जाना जाता है, इसमें क्या होता है, गला सूज जाता है। ठीक, जानते ही होंगे आप लोग। तो इसमें रोग का पहला टीकाकरण कब दिया जाता है? चलिए, अच्छा प्रश्न है। तो इसमें क्या होता है, इस समय में सभी, और ये लगभग जो है समानता जो है सभी बच्चों को जब एम एम आर, जिसको मीजल्स मम्प्स रुबेला के नाम से जाना जाता है, तो इसमें वैक्सीन की दो खुराकें दी जाती हैं। जो पहली खुराक दी जाती है वो 12 से 15 महीने के मध्य में दिया जाता है। तो इसमें पहला ही खुराक पूछा गया है। ठीक, तो इसमें ऑप्शन नंबर बी प्रश्न का राइट आंसर होगा, 12 से 15 महीने के अंदर ये दिया जाता है। वहीं पे बात करते हैं दूसरी खुराक की। तो दूसरी खुराक 4 साल से 6 साल के, 4 ईयर से लेकर के 6 ईयर के मध्य में दे दिया जाता है। ठीक, तो ऑप्शन नंबर इसका बी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, एक बच्चे का वजन जन्म के 3 गुना हो जाता है, तो कितने साल पे कोई बच्चा अगर जन्म लेता है तो उस समय अगर मान लीजिए 3 किलो का है तो वो 3 गुना अपने वजन का लगभग जैसे कि 9-10 किलोग्राम का कितने साल में हो जाता है? तो वो 1 साल के अंदर जो है अपने वजन का 3 गुना हो जाता है नवजात शिशु। ठीक, तो यहाँ पे सी ऑप्शन इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। और बात करते हैं 2 गुना की, तो 2 गुना कितने वर्ष में होता है? तो 6 से 12 महीने के अंदर जो है वो 2 गुना हो जाता है, ये भी ध्यान रखिएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, सामान्यतः एक शिशु का वजन 1 वर्ष की आयु पर जन्म के समय वजन से बढ़ रहा हो, बढ़ कर हो जाता है। तो यहाँ पे देखिए उम्र क्या दिया गया है, 1 वर्ष की आयु में, तो 1 वर्ष की आयु में कितना बढ़ जाता है? अभी ऊपर के प्रश्नों में हम लोग देखें 3 गुना बढ़ जाता है, तो 3 गुना यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो है सी तिगुना राइट आंसर हो जाएगा। ठीक, जी प्रश्न चलिए इसका ऊपर वाला और ये वाला प्रश्न मिलता जुलता था। बढ़ते हैं 85 नंबर की तरफ। तो 85 नंबर में है क्लब फुट का सबसे सामान्य प्रकार कौन सा है?
तो क्लब फुट का जो प्रकार, सामान्य प्रकार है वो टेलीपेस इक्विनोवायरस है। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का राइट आंसर होगा, जो कि इसका प्रकार है। Option number C right answer हो जाएगा इस प्रश्न का। इसी के साथ बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगले प्रश्न में है शरीर का तापमान सामान्यतः होता है। अभी ऊपर के प्रश्नों में हम लोग जिक्र कर चुके हैं, जो आप लोग शुरू से प्रश्न सॉल्व कर रहे होंगे तो उनको मालूम होगा कि यहाँ पे जो शरीर का तापमान होता है वो फ़ारेनहाइट में बात करते हैं तो अट्ठानवे दशमलव छः फ़ारेनहाइट होता है, ठीक। और वहीं पे सेल्सियस की बात करते हैं तो थर्टी सेवन डिग्री सेल्सियस तापमान सामान्य तापमान एक मनुष्य की होती है, ठीक। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। लेते ही अगले प्रश्न को, और अगला प्रश्न है सगर्भता काल की अवधि क्या होती है। चलिए देखिए सगर्भता काल की औषधि अवधि जो है वो क्या है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी निषेचन, निषेचन से लेकर के जन्म तक, जब निषेचन होता है और जब जन्म हो जाता है किसी बालक की, तब से तब तक लेकर के ये औषधि जो होती है सगर्भता काल के नाम से जानी जाती है, ठीक। और ये समय, इसकी समय सीमा अगर बात करते हैं तो दिनों की संख्या अगर बात करते हैं तो दिन जो होते हैं दो सौ अस्सी दिन का होता है। कितनी? दो सौ अस्सी दिन का होता है। और सप्ताह की बात करते हैं तो लगभग चालीस से बयालीस सप्ताह लिख सकते हैं, ठीक, ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। लेते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है नवजात शिशु आमतौर पर इससे पीड़ित रहते हैं, तो किससे पीड़ित रहते हैं? चलिए ऑप्शन में देखिए और बताइए किससे पीड़ित रहते हैं। अट्टी एट का, तो ये जो पीड़ित रहते हैं वो माता द्वारा यौन संक्रमित रोग से पीड़ित रहते हैं नवजात शिशु, ठीक। ये ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। इसी के साथ बढ़ते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है बच्चों के दूध के दांत कितने होते हैं? और ये जो दूध के दांत होते हैं ये अस्थायी दांत होते हैं। ये छः सात साल की उम्र में, पाँच साल के बाद की उम्र में ये निकलने जो है शुरू हो जाते हैं, यानी कि टूट जाते हैं। उसके बाद जो है अस्थायी दांत आ जाते हैं, ठीक, जिसको अन्न का दांत भी कहा जाता है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो सही होगा सी ऑप्शन सही होगा, जो है दूध के दांतों की संख्या बीस होती है। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करते रहें आंसर कौन सा सही होगा। चलिए, और सेशन अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ साथ ऐसे ही प्रैक्टिस सेट हम आपको देते रहेंगे समय समय पर परीक्षा तक। तो चलिए नब्बे नंबर के प्रश्न को देखा जाए। इसमें पूछा गया है आवश्यकता अनुसार, माफ़ कीजिए, आवश्यकता जो है मनुष्य की ऐसी इच्छा है जिसकी पूर्ति के लिए सब उसके पास पर्याप्त होना चाहिए। तो क्या पर्याप्त होना चाहिए? साधन, धन, प्रतिष्ठा, बचत। तो यहाँ पे सबसे अच्छा जो ऑप्शन है वो रिसोर्स है, साधन जिसको कहा जाता है, ये पर्याप्त होना चाहिए, ठीक। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे पहला ही राइट आंसर होगा। अब इसमें सभी आ जाएंगे, ठीक। चलिए इसी के साथ बढ़ते हैं अगले प्रश्न। अगला प्रश्न है, कौन जो है मासिक धर्म का नियंत्रण करता है? जो औरतों कह सकते हैं मादाओं में, स्त्रियों या मादाओं में जो है मासिक धर्म जो होते हैं उसको कौन नियंत्रित करता है? तो 91 का ऑप्शन नंबर जो होगा वो डी ऑप्शन सही होगा। एस्ट्रोजन हार्मोन जो होते हैं ये जो है नियंत्रित करते हैं, तो डी ऑप्शन इस प्रश्न का राइट आंसर होगा एस्ट्रोजन। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, कौन एक उत्तम कोलेस्ट्रॉल अंश है? तो एच डी एल कोलेस्ट्रॉल को अक्सर अच्छा कोलेस्ट्रॉल माना जाता है। सी ऑप्शन इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। और इसका पूरा नाम है हाई डेंसिटी लिप, लिपोप्रोटीन। तो यहाँ पे सी ऑप्शन इसका राइट आंसर। इसको शॉर्टकट में जो बोला जाता है एच डी एल के नाम से जाना जाता है, एच डी एल, ठीक। इसका पूरा नाम ये है, ध्यान रखिएगा। चलिए बढ़ते हैं इसके साथ अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, गर्भवती महिला के लिए ऊर्जा और प्रोटीन की अतिरिक्त अतिरिक्त आवश्यकता क्या है? कोई गर्भवती महिला है तो उसको सबसे जो आवश्यकता होती है प्रोटीन की या ऊर्जा की, तो कितनी आवश्यकता होती है? चलिए देखते हैं 93 का। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो सही होगा बी ऑप्शन सही हो जाएगा। तीन, अभी ऊपर के प्रश्नों में देखा भी गया कि, कि गर्भवती महिला को 300 कैलोरी की आवश्यकता होती है और वहीं पे ग्राम की बात करते हैं तो 15 ग्राम, ठीक। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो है प्रोटीन की 15 ग्राम और ऊर्जा की जो है 300 कैलोरी की आवश्यकता होती है, ध्यान रखिएगा। तो बी ऑप्शन इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, खनिज लवण के स्रोत क्या हैं? हरे पत्तेदार सब्जियां हैं, दूध है, संतरा है, सोयाबीन है। तो खनिज तत्व जो मिलते हैं या लवण जो मिलते हैं वो हरे पत्तेदार सब्जियों से मिलते हैं। ऑप्शन नंबर पहला इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। आप लोग बहुत बार पढ़े होंगे। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दूध किस पौष्टिक तत्व का अच्छा स्रोत है? तो दूध में सबसे अधिक मात्रा में जो पाया जाता है इसके बारे में पूछ रहा है। यहाँ पे पाए तो सभी जाते हैं लेकिन अच्छे मात्रा में क्या पाए जाते हैं ये बताना है। तो यहाँ पे ये कैल्शियम जो है ये जो है इसमें सबसे अधिक मात्रा में पाया जाता है। बी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, एमिनो एसिड, आवश्यक एमिनो एसिड के बारे में बताना है। अभी ऊपर के प्रश्नों में अगर आप लोग शुरू से सॉल्व कर रहे हैं हमारे साथ प्रैक्टिस सेट को, तो मैंने बताया था ना कि अभी इस टाइप के प्रश्न नीचे देखने को मिलेगा। और मैंने कहा था कि जो है एक जो हमारे बॉडी में अमीनो एसिड या अमीनो अम्ल जो पाए जाते हैं, एक आवश्यक अमीनो अम्ल होते हैं और एक अनावश्यक अमीनो अम्ल होते हैं, जिनकी संख्या 20 होती है दोनों को मिलाकर, लेकिन अलग-अलग बांटे तो दस-दस संख्या होती है।
तो अनावश्यक अमीनो अम्ल की संख्या दस होती है, जो कि हमारे शरीर में ही वो उपलब्ध रहते हैं। लेकिन वही बात करते हैं आवश्यक अमीनो अम्ल की, तो ये हमारे शरीर में उपलब्ध नहीं होते, इनको हम बाहर से ग्रहण करके भोजन भोजन के माध्यम से जो है प्राप्त करते हैं। तो इसमें कौन सा ऑप्शन सही है, तो चलिए देखते हैं। तो ये हो पहला इसमें जो लिखा गया है आइसोल्यूसिन, ये जो है मिलता है आवश्यक अमीनो के एसिड के रूप में। अगला है लाइसिन मिलता है तीसरे, और उसके बाद फिर चौथा है ल्यूसिन मिलता है, ऑप्शन नंबर फोर। तो यहाँ पे एक तीन चार जो है सही हो जाएगा। चलिए देखते हैं किस ऑप्शन में ये लिखा गया है। तो यहाँ पे तीसरा ऑप्शन सी जो लिखा गया है एक तीन चार बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, जो कि आवश्यक अमीनो एसिड होता है। दस होते हैं, तीन यहाँ पे दिया गया है, सात नहीं लिखा गया, ठीक, आप लोग देख लीजिएगा गूगल से सर्च करके। लेते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है शरीर को तुरंत ऊर्जा प्रदान करने वाला पोषक तत्व क्या होता है? ये बहुत अच्छा, अगर किसी को जो है तुरंत ऊर्जा चाहिए, जैसे आप कहीं से बाहर से गर्मियों में धूप में से आ रहे हो तो आपको तुरंत एनर्जी चाहिए, तो क्या करते हैं आप लोग जो है पानी को पी लेते हैं, तो ऐसा लगता है कि जैसे जन्नत आ गई, यानी कि ताज हमको जो है मिल गया, लेकिन वो तुरंत के लिए। तो इसके लिए जो होता है कार्बोहाइड्रेट सबसे आवश्यक माना जाता है। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का राइट आंसर होगा, कार्बोहाइड्रेट। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो सही होगा सी सही हो जाएगा इस प्रश्न का, ठीक। चलिए इसी के साथ बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है केयर भारत में कौन जो है किस समय से कार्य कर रही है? 98 केयर, केयर की बात करते हैं तो ये भारत में गरीबी उन्मूलन और सामाजिक न्याय को समाप्त करने की जो है धारणा से विकसित हुई। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो सही होगा सी ऑप्शन सही होगा। ये जो कार्यरत है 1950 से ही ये कार्य कर रही है। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, अगले प्रश्न में है विभिन्न स्वयंसेवी स्वयंसेवी संस्थाएँ सामुदायिक स्वास्थ्य उत्थान हेतु कौन सा कौन कौन कार्यरत हैं? चलिए देखते हैं कौन से जो है संस्थान इसमें कार्यरत हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो सही हो जाएगा इस प्रश्न का डी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे बात करते हैं आपके पहले ऑप्शन की, तो ये भी सही होगा, दूसरा ऑप्शन भी सही होगा, तीसरा भी सही होगा। तो यहाँ पे जो है इनमें से सभी डी ऑप्शन इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। बढ़ेंगे इसी के साथ अगले प्रश्न की तरफ। अगले प्रश्न में है, और ये इस प्रैक्टिस सेट का आखिरी प्रश्न है, इसमें पूछा गया है कि कौन से विटामिन की कमी से किसी वयस्क व्यक्ति में आर्टियोपोरोसिस में विकास के परिणाम स्वरूप होता है।
तो ये जो होता है ये विटामिन डी की कमी से होता है, क्योंकि ये एक अस्थि से संबंधित विकार भी है। ठीक, तो यहाँ पे डी ऑप्शन इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। तो डी ऑप्शन सही होने के साथ यहाँ पे हम लोग सभी 100 प्रश्नों को जो है कवर कर चुके हैं। तो 100 प्रश्न में आपके कितने प्रश्न सही हुए हैं कमेंट करके आप लोग अपना कमेंट जरूर लिखेंगे कमेंट बॉक्स में, और जो है हमारा वीडियो कैसा लगा ये भी जो है सुझाव अपने कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। और ऐसे ही हमारे साथ बने रहिए। मिलते हैं अगले प्रैक्टिस सेट में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।